नमस्कार आप मुझे देख रहे MNS News पर देखते हैं बॉलिवुड की कुछ खास खबरे वाइरल हुआ आईशमान खुराना की बाला का ट्रेलर ड्रीम करके बाद आईशमान खुराना दर्शकों को हसाने फिर आ रहे हैं इस फिल्म में आईशमान के साथ यामी गौतम और भूमी पेंडने कर अहम भूमी का निभाती नज़र आएंगी फिल्म में आईशमान एक ऐसे इंसान का किरदार निभाते नज़र आएंगे जिसे कम बालों की समस्या है जोकर रिव्यू हसी और हिंसा के बीच डार्क सिरहन पैदा करता है ये जोकर वार के साथ जोकर फिल्म दो अक्तुमबर को सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी ये रोल फिनिक्स के करियर की सबसे बहतरी पफोर्मन्स में शुमार की जार सकती है इस फिल्म में जोकर का एक डालाग है कि किसी भी सामाने इंसान को सिर्फ एक दिन लगता है पागलपन की तरफ मुड़ जाने में और धर्म भी इस पागलपन की हदे पार करने लगता है लिहाजा इस फिल्म ने भी बॉक्स ओफिस पर अच्छी खासी कमाई कर ली है बिग बॉस 13 इन दिनों चार लड़कों पर बढ़रा रहा है घर से बेघर होने का खत्रा शुक्रवार को एक मज़ेदा टास के जर्ये पहली बार चार लड़कों को इलिमिनेट होने के लिए नॉमिनेट किया गया शुरुवात में नॉमिनेशन के घेरे में पाँच लड़कों को शामिल किया गया था इनमें सिधार शुकला, असिम रियाज, अबु मलिक, सिधार डे और पारस छाबडा शामिल थे लेकिन सिधार शुकला ने नॉमिनेशन टाक्स जित कर खुद को सेफ कर लिया इसके बाद चारो लड़के अगले हपते नॉमिनेशन लिस्ट में पहुँच गए आपको बता दे कि इस बार घर से बेघर होने के लिए लड़कों से पहले लड़कियों को नॉमिनेट किया गया था इसमें रश्मित देशाई, कोईना मित्रा, शहनास गिल और दलजीत कोर शामिल है अब आप हमारे चैनल को एप पर भी देख सकते हैं अब फिलाल वक्तों चला है एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देश और दुनिया की तमाम खबरे देखने के लिए बने रहें MNS News के सा, नमस्कार